सो हाई विल्कम बेक तो मैं चैनल विट इनादर वीडियो आज की वीडियो में हम एक बार फिर चंद ट्रेट्स करेंगे लाइव आप दोसों को दिखाएंगे कि मार्केट के सी तरह भी हीविर शो कर रहे हैं सो देख लेते हैं समसी की फार्ट को भी तोड़ा साथ टच देंगे क्योंकि बहुत से लोग समसी फर ट्रेट कर रहे हों थे हैं समसी को भी तोड़ा साथ तच्छ देंगे केंडलस्टिक पुटेंशल को भी तोड़ा साथ तच्छ देंगे फ्राईस एक्षिन को भी तोड़ा साथ तच्छ देंगे सो यह मेक्स completo वीडियो है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मैं देखा जाए तो मार्केट एक सफलाई जोन जापर आप देख रहे हैं कि एक शार्प फोर्मेड यहाँ पर आई थी तो market एक strong demand zone पर है यहापर है यहापर आप देख सकते हैं यहापर हमारे एक supply zone बन जाती है यहापर हमारे strong demand zone पर market आ चुकी है अमेद हैं कि यहापर हमें एक तोड़ा सा एक week high potential candle यहाः गरीन वीग potential candle बन जाती है तो फिर हम आफ के लिए ही trade लेंगे फस्ट इंडिकेशन ये हैं कि मार्केट हमारे डिमांड जोन पर है और जिसी तरह कि इंपलसिव मूव यहाँ पर आया था एक बार फिर चांस है कि मार्केट वहाँ सक्थे पंप हो जाए तो अब आप आप देख सकते हैं मार्केट जो केंडल बना रही है ये एक स्ट्रांग पोटेंशल केंडल बना रही है तो अगर ये केंडल एक स्ट्रांग पोटेंशल केंडल बन जाती है तो फस्ट इंडिकेशन हमें मिल जाती है कि इसके बाद जो नेक्स केंडल आएगा वो ग्रीन ही आएगा सो देख लेते हैं 13 सिकंड अब यह भी बाकी है हमारे ट्रेट की सो बैक टू बैक यहाँ पर अब देख रहते हैं 123456 कैंडल बन चुकी है तो इसके बाद यह तो एक इंडिकेशन यह हैं कि अबर हम अफ के लिए ही जाएंगे फस्ट इंडिकेशन यह हैं कि मारकेट एक डिमांड जोन पर है यानि हमारे एक अडर बलाक है डिमांड अडर बलाक वही पर है मारकेट तो इसलिए यह मारकेट को उफर जाना चाहिए दूसरा यह है कि मारकेट बैक टू बैक 123456 कैंडल बना चुकी है सेक्स केंडल और रेट केंडल बन चुकी है और वो तमाम अपनी जो पोटेंशल है वो नेक्स केंडल में शट कर रही होती है लेकिन वो पोटेंशल इस जहां पर क्लोज होना था क्योंकि मार्किट हमारी एक डिमांड जोन पर दी है ट्रेड बिल्कुल सी डारेक्शन में जा रही है उमीद करता हूँ कि ये इसके बाद चंड ट्रेड जा और करेंगे तो यहाँ पर हमें एक तोड़ा सा मेनोफिलेशन भी नजर आएगी तो वहाँ पर हम इसको पी ट्रेड करेंगे तो यहाँ पर हम एक और अफ के लिए ट्रेड लेंगे बिल्कुल कन्फर्म ट्रेड है यह जिसी तरह कि हमारे अडर ब्लाक जो है वो बार्केट अभी भी हमारे अडर ब्लाक के अंडर ही है लेकिन इसको जाना चाहिए प्रस्ट इंडिकेशन